किट स्टेडियम के लिए हमने कहा इंट्रनाश्टनल स्टेंडर्ड का होना चाहिए अंतर्रास्ट्य इस्तर का यह गया यह क्रिकेट वाला जो एसोसियेशन है वहां गया पता नहीं कितना महीना लिया है लगा कि हम लोग अगर बिना उन्हों कि सम्मति के बनाएं यह तो कोई बिहार में फुटबॉल होकी इन सब चीजों का भी इंतिजाम होना चाहिए और यह स्पोर्ट्स अकैड़िमी बने इसमें हमारे बिहार के और जो भी स्टूटेंट पढ़ेंगे उनके रहने की जगह जो उनके टीचर्स होंगे एक्सपर्ट्स होंगे जो उनको पढ़ाएं यह सिखाएंगे ठेलना तो वो सब के रहने का यानि हर तरह से बिल्कुल उत्तम होना चीजों और राजगीर का चेन क्यों किया है स्पोर्ट्स अकैड़मी और क्रिकेट इस्टेडियम की अरे राजगीर तो जगह है जहां जरासंद का खाड़ा है इस सब्सक्राइब तो यहीं होगा है कि महाभारतकाल की बात आज कर नहीं है पिर जरासंद का खाड़ा यहीं था तो फिर कौन सी दूसरी जगह होती इसलिए हमने राजगीर को ही चैनिक किया कि यहीं पर होना चाहिए जब स्पोर्ट्स अकैड़मी बने और उस समय तो हम हम्लोंने हर जिला में स्पेडियेम बने क्या क्या नहीं हम लोगों ने सुरू किया और उसके बाद जो हर साल के लिए कैलेंडर बनाया कि कौंसा खेल कब होगा हर साथ एक स्पोर्ट्स दिवस मनाया जाता है उसको बहुत सांदार तरीके से हमारे बिहार के कोई खिलाड़ी बाहर वो अच्छा प्रदर्संद करेंगे उनको पुरसकार मिलेगा तो सब तरह से हम लोगों ने इन सब चीओं के लिए काम करना सुब गया में सोचा था देखार है कि आपर स्पोर्ट्स अटेटमी होना चीओं पर इस मोर्क भारों सोचतِّ हैं और राजगीर थो और है कि यहां सीड़ा है और यहां का वृत वरं है यहाँ के जुपरियावरं के सिती है अब आप चारों तरफ यह पंच परवत है और जो दिखाई पड़ेगा जिस एकेड़ी से जो खेलने पुद्रे वाले को तो उसके बाद कोई दूसरी जगह पर कितना भी बना दीजिए तो उसको उतना अनंद आएगा यह जो अभी जिस जगह आप बैठे हुए कंवें संटर इंटरनेस्टल कंवें संटर अब यह जब कवर के लिए पूरा इंटर्जाम किया लोग आ रहे हैं तो एक एक चीज जो यहां बनाया गया है